सब्सक्राइब तो मैं चैनल लाविस्टाइल वीडियो थेंक यू हाई गाईज आम परना बनाना बहुत ही इजी है यह जादा वक्त बिल्कुर भी नहीं लेता बहुत ही कम वक्त में बन जाता है और समर के सीजन चल रहा है तो आप एर रसे पिजली ट्राइ करें काम पाणटा के लिए मेने लिए हैं तीन कच्चे यहम अब अपनी ही से कौनिटी घटा वड़ा सकते हैं तो यह Eco यह एक बरतन लेना लेना और पाने डालना है और इसको बाइल करना है अच्छे से बाइल करना है इसको अच्छे से बाइल हो चुके हैं अब इसका हम पल्प निकाल लेंगे तो तो मेने यहां पर निकाल लिया है मैंने यहां पे लिया है 8 टेवल स्पोन के बराबर चीनी और 1 टेवल स्पोन स्बूना व जीरा आप तावाय पे जीरों को भून लीजिए और अच्छे तरिके से इसको ग्रैंD कर लीजिए और 1 टी स्पून मैंने यहां पे लिया है काला नमक और पूदीना आप पुदीना अपने हिसाब से लेख सकते हैं आपको ज्यादा पसंदो तो आप ज्यादा लीजिए कम पसंदो तो कम लीजिए इन फैक्ट यह सारी इंग्रीडियंस आप अपने हिसाब से घटा बढ़ा सकते हैं तो पल्प को हम एक जार में डाल लेंगे और अब हम इसमें उसे सारी इंग्रीडियंस यह जैसे चीनी, काला नमक, भूना वजीरा और पुदीना तो दीना जैसे कि मैंने का आप अपने हिसाब से ले सकते हैं और इसको अच्छे तरीके से ग्राइंड कर देना है मैंने इसको अच्छे तरीके से ग्राइंड कर लिया है और अब इसको एक बॉल में निकाल लेना है तो मैंने यह एक बॉल में इसको निकाल लिया है इसमें वाटर डालना है अच्छे से मिस कर देना इसको आप इसको अच्छे से मिस कर लीजिए मैंने यहां पर अच्छे से मिस कर लिया है इसको और ऐसे ही मैं एक और गिलास आमपन्ना बना लूँगी तो मैंने यहां पर दो गिलास आमपन्ना बनाया है और अब हम इसमें डा समर है तो आइस ज़रूरी है डालना तो हमारा आम पना रेडि है